रीस्टार्ट होने के बाद ये अपडेट हो गया होगा। चलिए अब आपको मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे आप चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये अपडेट हो चुका है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा double two six double two point five nine zero. तो इस तरह से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे इस अपडेट के अंदर क्या क्या नए फीचर आया है, क्या क्या बग फिक्स हुआ है, वो सब देखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं ये वाला अपडेट Beta चैनल और इनसाइडर प्रीव्यू दोनों के लिए सेम ही है, दोनों के लिए अपडेट आया है। पहला बग ये फिक्स किया है, यदि आप स्टार्ट पे क्लिक करके यहाँ से कंट्रोल पैनल पे क्लिक करके उसको ओपन करने की कोशिश करते थे तो ओपन नहीं हो पाता था, यानी तो आपने कंट्रोल पैनल को यहाँ पे पिन करके रखा है तो भी उस पर क्लिक करके आप ओपन करने की कोशिश करते थे तो ओपन नहीं हो पाता था। तो कंट्रोल पैनल ओपनिंग में यहाँ पे इशू था, तो इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद आप देखेंगे तो File Explorer के अंदर यहाँ पे पहले एक ऑप्शन होता था लोकल फाइल को शेयर करने के लिए वन ड्राइव के थ्रू, यानी वन ड्राइव को आप शेयर कर सकते थे लोकल फाइल को। तो इस फीचर को यहाँ पे अभी फिलहाल डिसेबल कर दिया है, यानी यहाँ से अभी उस फीचर को यहाँ से रिमूव कर दिया है। तो पहला चेंजेस यहाँ पे आपको ये दिख जाएगा। इसके बाद कुछ केसेस में क्या होता था, यहाँ पे explorer dot E X E crash हो जाता था, तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। और यहाँ पे मेमोरी लीकेज का भी प्रॉब्लम था, तो उस इशू को भी फिक्स कर दिया। इसके अलावा भी और भी बहुत सारा बग था जो File Explorer के अंदर, उस सभी को फिक्स किया है। इसके बाद यदि आप टास्क बार ओवरफ्लो फ्लेआउट आप यूज करना चाहते हैं, यानी एसेंट कलर यूज करना चाहते हैं, तो यहाँ से आप यूज कर सकते हैं। ऑटोमेटिक यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे तो जैसे ही रीस्टार्ट होगा उसके हिसाब से ऑटोमेटिक पिकअप हो जाएगा। इसके बाद टास्क बार के ऊपर जो ओवरफ्लो का इशू था अभी करेक्ट पोजीशन आएगा, पहले जो इशू था इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे जो विजेट है, इस विजेट का साइज को थोड़ा फाइन ट्यूनिंग किया है। इसके बाद पहले क्या होता था, कुछ केस में क्या होता था, यदि आप यहाँ से साउंड सेटिंग चेंज करते तो ये स्टॉप वर्किंग का इशू आ जाता था, तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। तो यही मेन अपडेट था, बाकी आप जरूर इस अपडेट को ट्राई कीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.